JBT बैच वाइज भर्ती भी एक तरह से स्थगित हो गई है और इसमें साफ तौर से ये कहा गया है कोर्ट की ओर से कि नियुक्तियां ना दी जाए परमिशन के बिना। तो इस पर भी आज JBT अभ्यर्थियों की ओर से ये एक डिमांड रखी गई है कि जल्दी ये भर्ती प्रक्रिया पूरी होनी चाहिए। शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर को उन्होंने कहा है कि प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरा किया जाए। देखा जा सकता है काफ़ी समय बीत गया है इस बैच वाइज भर्ती को लेकर और अभी तक कोई भी ऐसा इंतजाम या व्यवस्था नहीं की जा रही है सरकार की ओर से कि परमिशन इसमें ली जा सके कोर्ट।
खबर है, राज्य चयन आयोग को लेकर के एक प्रेजेंटेशन अभी कैबिनेट में गई है अंदर और कैबिनेट में इसको लेकर विस्तार में चर्चा चली हुई है। आपको बता दें, राज्य चयन आयोग बहुत जल्दी शुरू होने वाला है और आज किस प्रकार से भर्ती होगी, प्रॉपर प्रेजेंटेशन है अंदर और सीएम इसमें है, मंत्री इसमें है, चीफ सेक्रेटरी है, सब अंदर है और इसमें कैसे एग्जाम होंगे राज्य चयन आयोग के माध्यम से। आपको बता दें, जो एडमिनिस्ट्रेटर है वो लगा दिए गए हैं, वहां पर स्टाफ की नियुक्तियां होनी है 15 जनवरी के बाद। जो मोटा मोटा अभी तक हमारे पास अपडेट है, 15 जनवरी के बाद राज्य चयन आयोग को सुचारू रूप से चलाने को लेकर राज्य सरकार जो है वो प्रयास कर रही है कि तब तक हम इसको रन कर दें। तो अभी फिलहाल अंदर प्रेजेंटेशन चल रही है और प्रेजेंटेशन पर क्या सहमति बनती है ये तो कैबिनेट के बाद ही आपको बता पाएंगे, क्योंकि कैबिनेट बैठक चल रही है अभी।
NTT भर्ती पर भी शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने आज एक बड़ा संकेत दिया है। इनका कहना था कि लगभग 6000 के करीब ऐसे प्री प्राइमरी स्कूल है जहां पर कक्षाएं लगाई जा रही हैं और एनरोलमेंट इसके लिए राज्य सरकार ने 10 के करीब निर्धारित की है, यानी कि 10 के करीब बच्चे होने चाहिए और उसके बाद यहाँ भर्तियाँ शुरू कर दी जाएंगी। हालांकि इससे पहले अधिकारियों ने कई तरह के सुझाव दिए हैं इसी भर्ती को लेकर। कभी तो उनकी ओर से ये कहा गया कि नए सिरे से हमें इसमें प्रशिक्षण देना चाहिए महिलाओं को, तो फिर कभी इसमें कुछ और आइडिया निकाला गया कि जेबीटीज़ को ही क्यों ना शामिल कर दिया जाए, आंगनबाड़ी वर्कर्स को भी इसमें प्रेफरेंस देने की बात हुई थी। लेकिन आज शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर की ओर से ये बात कही गई है कि एनरोलमेंट 10 से ज़्यादा बच्चों की निर्धारित की गई है, राज्य सरकार के विचाराधीन ये मामला है और NTT भर्ती पर जल्दी ही फैसला लिया जा सकता है। लेकिन क्या उन महिलाओं को इसमें मौका मिलेगा जो कि NTT डिप्लोमा होल्डर्स हैं और जिनके पास केवल एक ही साल का डिप्लोमा है या महज 2 साल का डिप्लोमा ही इसमें मान्य होगा? अभी तक सिचुएशन इस पर क्लियर नहीं हो पाई है, क्योंकि शिक्षा मंत्री बार बार एक चीज़ कहते हैं कि एनसीटीई की गाइडलाइंस को किसी भी भर्ती में अब दरकिनार नहीं किया जाएगा। तो NTT की गाइडलाइंस उसमें ये कहती हैं कि 2 साल का डिप्लोमा ही मान्य होगा और यहाँ अधिकतर महिलाएं ऐसी हैं जिनके पास 1 साल का ही डिप्लोमा है। तो पहले इसमें जो कुछ एक आइडियाज़ विभाग के अधिकारियों की ओर से दिए गए थे उन्हीं को ही अप्लाई किया जाएगा या फिर कोई नया रास्ता निकाला जाता है या 1 साल का अतिरिक्त कोर्स इन महिलाओं से करवाया जाएगा। इस पर हालांकि मंत्री ने अभी तक कोई बात नहीं कही है, लेकिन एक ये जिक्र ज़रूर कर दिया है कि सरकार के विचार में ये मामला है और कोशिश की जाएगी कि जल्द ये भर्तियाँ हो सकें। है तो अब ये मल्टी टास्क वर्कर्स पर हम आना चाहेंगे, क्योंकि इनका कहना है कि ये पीडब्ल्यूडी विभाग में डेढ़ साल से अपनी सेवाएं दे रहे हैं। पूर्व जयराम सरकार में इन्हें लगा दिया गया था, 2022 में इनकी नियुक्तियां हुई थी और 4500 ही इन्हें मानदेय दिया जा रहा है। इसलिए इस मानदेय में बढ़ोतरी होनी चाहिए क्योंकि इससे इन्हें घर परिवार चलाना मुश्किल हो रहा है। करीबन इनकी संख्या 5000 है और कई तरह की समस्याओं का इन्हें सामना करना पड़ रहा है क्योंकि सुबह 9 बजे से लेकर शाम के 5 बजे तक इन्हें अपनी ड्यूटी देनी पड़ती है और ऐसे में इन्हें बहुत बार साप्ताहिक अवकाश भी नहीं मिल रहा है। जब प्राकृतिक आपदा आई थी तो उस वक्त रविवार के दिन भी इन्होंने अपनी सेवाएं दी हैं और उसके बदले इन्हें कुछ नहीं मिला। अब 4500 से बढ़ाकर इनका मानदेय लगभग 9 से दस हज़ार के करीब किया जाना चाहिए, ये कहना इनका है। हालांकि ये भी इनकी ओर से माना जा रहा है कि दैनिक भोगी ही इन्हें अब बना दिया जाए। अब कई दफ़ा इससे पहले ये cm Sukkhu से और मंत्री विक्रमादित्य सिंह से भी मुलाकात कर चुके हैं, लेकिन अभी तक फ़ायदा इन्हें कुछ नहीं हुआ और यही आरोप आज इनकी ओर से लगाया गया है कि आश्वासन कई दिए वर्तमान सरकार ने भी, लेकिन मांग पर जब गौर नहीं हुआ तो ये सभी धर्मशाला पहुंच गए अपनी इस मांग के साथ कि ये जो 5000 के करीब संख्या है और डेढ़ साल से अपनी सेवाएं दे रहे हैं, इनका मानदेय बढ़ाया जाए। JOA लाइब्रेरियन पर भी अब हम आना चाहेंगे, ये भी क्योंकि विधानसभा परिसर के बाहर आए थे मुख्यमंत्री से मुलाकात करने के लिए। पिछले कई वर्षों से ये अपने पहले भर्ती नियमों के इंतज़ार में बने रहे और अब जब भर्ती नियम इनके लिए तैयार किए गए हैं हाल ही में, तो उसका ये विरोध कर रहे हैं। इनका कहना है कि प्लस टू में 50 प्रतिशत अंकों की शर्त लगाई गई है, जिसे कि इसमें कई अभ्यर्थी पूरा नहीं कर पाएंगे, सीधे तौर पर इस भर्ती से बाहर हो जाएंगे। और जहां पहले इन्होंने डिप्लोमा ही हासिल किया है, ये बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो डिप्लोमा होल्डर्स हैं, लेकिन अब इसमें बैचलर डिग्री की शर्त रखी गई है, बैचलर्स इन साइंस लाइब्रेरी, तो ये शर्त भी पूरी नहीं कर पाएंगे। पाँच से छः हज़ार के करीब संख्या सीधे तौर पर बाहर हो जाएगी अगर ये दो शर्तें भर्ती नियमों में रखी जाती हैं JOA लाइब्रेरी के पद भरने के लिए। 771 के करीब ये पोस्टें भरी जानी हैं। प्रक्रिया इसके लिए शुरू हो सकती थी, लेकिन गतिरोध पहले ही बढ़ गया है। और जैसा कि हमने कहा, आज फिर ये विधानसभा परिसर के बाहर पहुंचे थे कि इन शर्तों को हटा दिया जाए क्योंकि ये इन पर सूट नहीं कर रही है। इसमें बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जिन्होंने जमा दो में 50% अंक हासिल नहीं किए हैं और अब इनके पास समय ऐसा भी नहीं है कि ये प्लस टू में इम्प्रूवमेंट कर सके या फिर दोबारा इन्हें मौका मिल सके अपने अंक।